Hello everyone, good morning, welcome back to Parcham. I am Pooja. आज हम डिस्कस कर रहे हैं थर्टी फर्स्ट जनवरी के current affairs. तो बिल्कुल आज मंथ का लास्ट डे है और कल है एक फरवरी, और एक फरवरी को हमारे पार्लियामेंट्री सेशन में जो है वो बजट पेश किया जाएगा, जिस पे parcham की टीम आप लोगों के लिए पूरा बजट का डिस्कशन, जो इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स या पॉइंट होंगे वो आपको कवर किए जाएंगे। ठीक है, वीडियो के लास्ट में काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं रिवीजन के लिए, इन सारे प्रश्नों का आपको आंसर करना है। देखते हैं आप लोग कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पाते हैं, और लास्ट में एक क्वेश्चन ऑफ the day भी होगा जिसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। बहुत से बच्चे होते हैं जो नोट्स प्रिपेयर करते हैं, खुद से लिखकर हैंड रिटन नोट्स को प्रिपेयर किया जाता है, लेकिन अगर आप नहीं कर पाते हैं, नहीं टाइम मिल पाता है, तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लो। ठीक है, टेलीग्राम से आपको current affairs का फ्री ऑफ कॉस्ट PDF मिल जाएगा, तो आपको इससे नोट्स नहीं बनाना पड़ेगा और रिवीजन करने में भी आसानी हो जाएगी। ओके, सो आइए स्टार्ट करेंगे हम थर्टी फर्स्ट जनवरी के current affairs. सबसे पहले हम कुछ पर्सनालिटीज़ के ऊपर डिस्कशन करेंगे और भारत ने क्या अचीवमेंट किया है उसके ऊपर डिस्कशन पहले हम करते हैं। तो रिसेंटली आपको पता है ICC under nineteen women's T twenty world cup खेला जा रहा था, जो कि इसका फर्स्ट एडिशन था। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि जो under nineteen under nineteen women's T twenty world cup twenty twenty three है, ये कौन सा एडिशन है, तो आप बताइएगा कि ये फर्स्ट एडिशन है। कहाँ पर खेला जा रहा था? तो साउथ अफ्रीका में खेला जा रहा था। साउथ अफ्रीका में ये मैच खेला जा रहा था और इसमें जो फाइनल मैच खेला जा रहा था वो इन इंडिया और इंग्लैंड की टीम के बीच में खेला जा रहा था, और इंडिया जो है वो पहला ही एडिशन जीत गया है। तो यही हमारा अचीवमेंट है। India won the ICC under nineteen women's T twenty world cup twenty twenty three title with a seven wicket win over England. तो इंग्लैंड के ऊपर भारत ने जीत हासिल की है साउथ अफ्रीका में चल रहे under nineteen women's T twenty world cup में। क्लियर है, फर्स्ट एडिशन है, ये बात आपको पता चल चुकी है। बीसीसीआई के सेक्रेटरी कौन है? तो जय शाह है, जो कि अमित शाह जी के बेटे हैं। उन्होंने अनाउंसमेंट किया है कि पाँच करोड़ रुपए का रिवॉर्ड जो है वो Indian team, women's Indian team है, उसके स्कॉट को यहाँ पर दिया जाएगा। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पर्सन होते हैं जिन्हें आप player of the match, player of the tournament कहते हैं। ठीक है, तो प्लेयर ऑफ द मैच और प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट के ऊपर हम चर्चा करते हैं, लेकिन उसके पहले अगर हम बात करें तो under nineteen T twenty world cup में जो भारत की टीम गई थी उस टीम की कप्तान या कैप्टन कौन थी? शेफाली वर्मा थी। तो शेफाली वर्मा इंडिया की कैप्टन थी। प्लेयर ऑफ द मैच जो है वो टीटस संधू रही हैं, जो कि इंडिया से हैं, लेकिन वहीं इंग्लैंड की टीम की जो कैप्टन थी जिनका नाम है ग्रेस स्क्रिवेंस, ये प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट रही हैं। तो प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट याद रखिएगा, प्लेयर ऑफ द मैच याद रखिएगा, और दोनों टीम, दोनों जो टीम फाइनल में गई थी उन दोनों टीम की कप्तान जो होते हैं कैप्टन्स, उनके बारे में आपको याद रखना है। क्लियर? वापस से एक बार रिवाइज करती हूँ।
पहला एडिशन था अंडर 19 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का, जो कि साउथ अफ्रीका में हो रहा था। फाइनल मैच इंडिया और इंग्लैंड के बीच में खेला जा रहा था। इंडिया को इसमें विक्ट्री हासिल हुई है और इंग्लैंड की टीम की जो कैप्टन थी वो ग्रेस स्क्रिवेंस है, जो कि प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट भी रही हैं, और भारत की टीम की कप्तान थी शेफाली वर्मा। नेक्स्ट बात करते हैं एफ आई एच वर्ल्ड कप के बारे में। आप सभी को पता है कि इस साल जो F I H men's hockey world cup हो रहा था वो भारत में हो रहा था। भारत के कलिंगा स्टेडियम और राउरकेला स्टेडियम में इसको खेला जाना था। ठीक है, फाइनल जो मैच है वो बेल्जियम और जर्मनी के बीच में खेला गया। फाइनल जो मैच है F I H men's hockey world cup का वो किन दो देशों के बीच में खेला गया? बेल्जियम और जर्मनी के बीच में खेला गया। और इसमें जीता कौन है? जर्मनी इस टूर्नामेंट को जीत गया है। जर्मनी यहाँ पर जीत गया है। ठीक है, So Germany beat Belgium in the final to lift the Hockey World Cup 2023 title. तो जर्मनी ने फाइनल में बेल्जियम को हरा दिया है और हॉकी विश्व कप 2023 का टाइटल अपने नाम कर लिया है। ये जो फाइनल मैच खेला गया था ये कलिंगा स्टेडियम भुवनेश्वर में खेला गया था। ठीक है, तो जर्मनी चौथे नंबर की ऐसी टीम बन गई है। Germany become the fourth team to have won three or more hockey world cup. तो जर्मनी की टीम जो है वो चौथे नंबर की टीम बन गई है जिसने तीन बार तीन बार वर्ल्ड कप को जीता है। इसके पहले पाकिस्तान, नेदरलैंड और ऑस्ट्रेलिया जो है ऐसी टीम्स थे जिन्होंने हॉकी वर्ल्ड कप को तीन से ज़्यादा बार जीता है। अब जर्मनी भी इस क्लब में शामिल हो गया है। क्लियर है? अब यहाँ पर देखिए, अब ये हॉकी का मैच था तो यहाँ पर बेस्ट गोलकीपर होंगे, ठीक है, और बेस्ट प्लेयर का अवार्ड होगा। इसके अलावा फेयर प्ले अवार्ड, तो फेयर प्ले अवार्ड जो है वो बेल्जियम की टीम को दिया गया है। बेस्ट गोलकीपर का अवार्ड जो है वो विंसेंट वनिशा को दिया गया है जो कि बेल्जियम के हैं, और बेस्ट प्लेयर का अवार्ड जो है वो निकोलस वेलन को दिया गया है जो कि जर्मनी के हैं। तो बेस्ट प्लेयर, बेस्ट गोलकीपर और फेयर प्ले अवार्ड आपको याद रखना है। तो ये दोनों जो स्लाइड हमने स्टार्टिंग में डिस्कस की हैं, यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में बनेगा। पहला क्वेश्चन तो इसलिए बनेगा क्योंकि भारत की टीम जीती है, और दूसरा क्वेश्चन इसलिए बनेगा कि ये टूर्नामेंट जो हुआ था हॉकी वर्ल्ड कप, ये भारत में हुआ था। तो दोनों न्यूज़ का रिलेशन भारत से है, तो एग्जाम में क्वेश्चन इंडिया से रिलेटेड होते हैं, तो ये दोनों क्वेश्चन बनने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। नेक्स्ट बात करते हैं न्यूजीलैंड क्रिकेट के बारे में। देखिएगा, न्यूजीलैंड क्रिकेट जो एसोसिएशन है या न्यूजीलैंड क्रिकेट की जो बॉडी है ना, कमेटी है, वो हर साल सर रिचर्ड हैडली मेडल देती है। ठीक है, सर रिचर्ड हैडली मेडल देती है, लेकिन ये मेंस कैटेगरी में दिया जाता है। तो उसी के कंपैरिजन में या उसी के इक्विवेलेंट एक नया मेडल देने की शुरुआत न्यूजीलैंड क्रिकेट ने की है। ठीक है, जिसका नाम क्या है यहाँ पर आप देखेंगे डेबी एच मेडल। तो डेबी एच मेडल जो है वो महिलाओं को दिया जाएगा जो वीमेन्स क्रिकेटर होंगी उनको, न्यूजीलैंड के द्वारा। ठीक है, So New Zealand cricket introduce Debbie Hockley medal annual award ceremony to honour the outstanding female cricketer of the year. बिल्कुल उसी के इक्विवेलेंट है सर रिचर्ड हैडली मेडल। ठीक है, अब ये जो नाम दिया गया है ना डेबी एच मेडल, डेबी कौन है उसके ऊपर भी हम चर्चा करते हैं। Debbie is the only women to have won the supreme New Zealand cricketer of the year award in 1998। तो एकमात्र न्यूजीलैंड की क्रिकेटर महिला है डेबी थी जिन्होंने New Zealand cricket of the year award जीता था और हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली भी ये चौथी महिला थी। She was the fourth women to be inducted into the ICC hall of the fame. इसके अलावा जो जैसे कि हमारे देश में बीसीसीआई होती है, वैसे ही जो न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड या कह सकते हो आप एनजेडसी, इसकी पहली फीमेल प्रेसिडेंट भी जो थी वो डेबी थी, इसलिए उनको ही सम्मान देने के लिए बेसिकली इस नए मेडल को इंट्रोड्यूस किया गया है। ठीक है, she was also the first women to be elected president of NZC, मतलब न्यूजीलैंड क्रिकेट। क्लियर हो गई थी चीज़ें? तो ये भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। न्यूज़ को कुछ भी तरीके से पूछ सकता है, वो न्यूज़ को पता है कैसा पूछ सकता है, वो पूछेगा डेबी एच मेडल का रिलेशन किससे है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि इसका रिलेशन अब क्रिकेट से है, या किस बॉडी ने इसको शुरू किया है, तो न्यूजीलैंड क्रिकेट बॉडी ने इसको शुरू किया है। क्लियर है? चलो नेक्स्ट बात करते हैं। <clears throat> चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। हालांकि ये न्यूज़ थोड़ी पुरानी हो गई है, काफ़ी दिन पुरानी हो गई है और नीचे रह गई थी, और फिर मैंने बाद में देखा तो मैंने रियलाइज़ किया कि ये न्यूज़ रह गई है और इम्पोर्टेंट मुझे लगी, तो मैंने इसलिए इसको आज शामिल कर दिया। पिछले कुछ दिनों में आपने देखा होगा कि रेसलिंग के जो हमारे प्लेयर्स हैं, है ना, वो सभी लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे, रोड पे बैठे हुए थे, क्योंकि यहाँ पे जो चार्जेस थे रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के जो प्रेसिडेंट हैं उन पे चार्जेस थे कि उन्होंने सही तरीके से फंड को यूटिलाइज नहीं किया है, साथ ही साथ उन्होंने जो है वो मतलब उन पे सेक्सुअल मिसकंडक्ट का, कि जो फीमेल एथलीट्स होते हैं या फीमेल बॉक्सर्स या रेसलर्स होती हैं उनके साथ उन्होंने कुछ छेड़खानी की है या फिर मिसबिहेव किया है, मिसकंडक्ट किया है, तो उन पे इस तरीके के एलिगेशंस लगाए गए थे। तो यहाँ पर ये लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे कि जो प्रेसिडेंसी है, मतलब जो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया है, इसके काम को तुरंत सस्पेंड किया जाए और वापस से इलेक्शन करवाया जाए और अभी जो एग्जिस्टिंग प्रेसिडेंट है उनको पद से हटाया जाए। इस तरीके से इन लोगों की डिमांड थी। तो अब इतना बड़ा आपने एलिगेशन लगाया है, इतना बड़ा अगर किसी व्यक्ति पे आप एलिगेशन लगाते हो तो उसके लिए जांच के लिए एक कमेटी बनाई जाती है। तो आज हम उसी कमेटी के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। Sport ministry form oversight committee to probe allegation in W F I. W F I मतलब यहाँ पर रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के बारे में बात हो रही है। स्पोर्ट मिनिस्ट्री के द्वारा एक ओवरसाइट कमेटी बनाई गई है और जो चार्जेस लगाए गए हैं रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट के ऊपर, उनकी जांच करने के लिए। इस कमेटी की जो हेड बनाई गई है वो खेल रत्न अवार्डी एम सी मैरी कॉम को बनाया गया है। तो एम सी मैरी कॉम जो है वो पैनल की हेड होंगी। इस पैनल में Olympic medallist wrestler Yogeshwar Dutt भी शामिल होंगे और तृप्ति मुरगुंडे वो जो वो हैं वो भी इसमें आपको शामिल इस कमेटी में देखने को मिलेंगे। चार हफ्ते बाद, फोर weeks के बाद ये कमेटी अपनी रिपोर्ट को तैयार करेगी। तब तक के लिए जो डब्ल्यू एफ आई के प्रेसिडेंट है बृजभूषण शरण सिंह, उनको कहा गया है कि आप जो डे टू डे फंक्शंस होते हैं डब्ल्यू एफ आई के, आप उनको कंडक्ट नहीं कर सकते। तब तक आपको आ, आ, मतलब मदद करनी पड़ेगी कमेटी की इन्वेस्टिगेशन को पूरे तरीके से कंडक्ट कराने के लिए, और तब तक आप अपने इस पोजिशन का उपयोग नहीं कर सकते। तो इस तरीके से आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे हम veteran actress and former MP Jamuna passed away. तो दिग्गज अभिनेत्री और पूर्व सांसद जमुना का निधन हो गया है। इनका रिलेशन हम्पी कर्नाटका से था और इन्होंने कई सारी मूवीज जैसे कि तेलुगु, तमिल, कन्नड़, हिंदी मूवीज में इन्होंने काम किया है, ठीक है। सत्यभामा के रोल के लिए, सत्यभामा के रोल के लिए, भामा के रोल के लिए इन्हें बेसिकली जाना जाता है। और ये लोकसभा की एमपी रही हैं राजमुंद्री से इन 1989। तो एक एमपी भी रही हैं, मतलब लोकसभा की मेंबर, मेंबर भी रही हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, और एक एक्ट्रेस भी रही हैं। क्लियर। <clears throat> नेक्स्ट बात करते हैं इन एक्ट्रेस के बारे में जो कि मलेशिया से हैं और इनका नाम है मिशेल यो, ठीक है, या M Yeoh become first Asian to bag Oscar nomination for the best actress. पहली बार कोई एशियन महिला को ऑस्कर बेस्ट एक्ट्रेस के लिए नॉमिनेट किया गया है। तो उनका नाम इंपॉर्टेंट हो जाता है, अवार्ड मिलेगा या नहीं मिलेगा ये तो बात की कहानियां हैं, लेकिन पहली बार कोई एशियन मतलब एक्ट्रेस को बेस्ट एक्ट्रेस के लिए नॉमिनेशन किया गया है ऑस्कर में, ये भी अपनी बड़ी बात होती है। और इनका नाम है Michelle Yeoh, first Asian to bag an Oscar nomination for best actress for her movie. और इनकी मूवी का नाम क्या था? The Everything Everywhere All at Once. The Everything Everywhere All at Once. इनको भी जो गोल्डन ग्लोब अवार्ड मिले थे ना, उसमें भी बेस्ट एक्ट्रेस कैटेगरी में इनको अवार्ड दिया गया था। मलेशिया डिसेंट से ये बिलोंग करती हैं। ओके है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अब देखिएगा एनसीसी, एनसीसी का फॉर्मेशन हुए पचहत्तर साल हो गए हैं, तो पचहत्तर साल का सेलिब्रेशन किया जा रहा है, इसलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा या प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के कहने पर 75 डिनोमिनेशन का कॉइन, स्पेशल एडिशन होते हैं ना, तो उस ओकेशन पे यहाँ पर मिंट कराया गया, इसको शो किया गया, ठीक है। So Prime Minister Modi release special rupee 75 coin to mark 75 successful year of NCC. NCC को बने हुए 75 साल हो गए हैं, सक्सेसफुली उसने काम किया है, अपना कंट्रीब्यूशन दिया है, इसलिए 75 रुपी के स्पेशल कॉइन को यहाँ पर जारी किया गया है प्राइम मिनिस्टर मोदी के द्वारा, ठीक है। इतनी चीज़ें। और एनसीसी की एक रैली भी ऑर्गेनाइज की गई थी on the occasion of 75 years कहाँ पर? करियप्पा मैदान, दिल्ली ऑन ट्वेंटी जनवरी। अब एनसीसी के बारे में थोड़ी सी बातें हमें पता होनी चाहिए। एनसीसी का फॉर्मेशन की कहानी कुछ इस तरीके से है कि एनसीसी के फॉर्मेशन के लिए एक कमेटी का फॉर्मेशन किया गया था। उस कमेटी का नाम था एच एन कुंजरू कमेटी और एच एन कुंजरू कमेटी की रिकमेंडेशन के बाद, है ना, एच एन कुंजरू कमेटी 1946 में बनी थी और उनकी रिकमेंडेशन के बाद एक एक्ट पास किया गया, नेशनल कैडेट कॉर्प्स एक्ट 1948, और फिर 1948 में एनसीसी का फॉर्मेशन किया गया। NCC is the largest uniform youth organisation है पूरे वर्ल्ड में और आपके स्कूल में भी ऑब्वियसली एनसीसी होगा। तो high school, college, university across the India हर कहीं से एनसीसी में यूथ होते हैं और एनसीसी का जो मोटो होता है वो यूनिटी एंड डिसिप्लिन होता है। बेसिकली मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन मिलके यहाँ पे काम करते हैं और हर एक स्टेट में आप देखेंगे स्कूल में एनसीसी होता है। तो एनसीसी हो गया पार्ट आपका डिफेंस का और स्कूलों में एनसीसी ज्वाइन करने के लिए फोर्स किया जाता है, है ना, तो वो हो गया एजुकेशन का पार्ट। तो इसलिए दोनों मंत्रालय साथ में मिलकर काम करते हैं। एनसीसी के जो कैडेट होते हैं उनके द्वारा कई सारे जो प्रोजेक्ट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, उनके लिए अवेयरनेस कैंपेन भी उन लोगों ने रन किया है। जैसे कि अगर हम बात करते हैं वो डिजिटल लिटरेसी के लिए काम करते हैं, योगा डे के लिए उन्होंने काम किया, लोगों को बताया कि योगा की इंपॉर्टेंस क्या होती है। फिर कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन के लिए लोगों को कहा कि वैक्सीनेशन क्यों ज़रूरी है, ठीक है। स्वच्छता अभियान के लिए आपने देखा होगा कि एनसीसी के कैडर्स हमेशा स्वच्छता अभियान को प्रमोट करते हैं। इसका हेड ऑफिस आपको नई दिल्ली में देखने को मिलेगा और डायरेक्टर जनरल है लेफ्टिनेंट जनरल गुरबीर पाल सिंह, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे हम यहाँ पे बजरंग सेतु के बारे में। आप में से कुछ बच्चे जो होंगे वो उत्तराखंड से बिलोंग करते होंगे या बहुत से बच्चे हैं जो घूमने के लिए उत्तराखंड ऋषिकेश गए होंगे। तो ऋषिकेश में आप लोग ने सुना होगा एक लक्ष्मण झूला के बारे में, ठीक है ना। लक्ष्मण झूला जो कि काफ़ी फेमस है लेकिन 90 इयर्स पुराना हो चुका है और जब 90 इयर्स पुराना कोई कंस्ट्रक्शन हो चुका है तो वो इतना सेफ नहीं होता, तो इसका सेफ नहीं है तो इसलिए आपको एक ऑल्टरनेटिव बनाना पड़ेगा। तो इसलिए लक्ष्मण झूला का एक ऑल्टरनेटिव तैयार किया जा रहा है जिसका नाम है बजरंग सेतु। क्लियर हुआ इतनी चीज़ें कहाँ पे बनाया जा रहा है और क्यों बनाया जा रहा है। तो इसका क्या मतलब हुआ कि या लक्ष्मण झूला को हटा दिया जाएगा? तो आंसर है नो, इसको प्रिजर्व किया जाएगा एज अ हेरिटेज, क्योंकि पैदल चलने के लिए अब ये सेफ नहीं है, है ना, टूट सकता है, ज़्यादा भीड़ हो गई तो गिर सकता है, इसलिए इसको एज अ हेरिटेज प्रिजर्व किया जाएगा और इसके साथ में बजरंग सेतु का फॉर्मेशन किया जाएगा। 67 करोड़ रुपए का बजट यहाँ पे रखा गया है नए ब्रिज के कंस्ट्रक्शन के लिए। So construction of Bajrang Setu to be completed by July 2023। Bajrang Setu का निर्माण जुलाई 2023 तक पूरा हो जाएगा और ये एशिया का सेकेंड और हमारे देश का फर्स्ट, तो एशिया का सेकेंड और कंट्री का फर्स्ट केबल सस्पेंशन ब्रिज होगा, ठीक है ना, बजरंग सेतु, जिसको कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है ऋषिकेश उत्तराखंड में।
This bridge is coming up next to the famous 90 year old Lakshman Jhula. Lakshman Jhula was closed in 2022 when it, wa-, uh, it was found that it wasn't safe for the pedestrian anymore. पैदल चलने वाले यात्रियों के लिए अभी सेफ नहीं है, इसलिए इसको बंद किया गया, ठीक है। और इस लक्ष्मण झूला को अब हेरिटेज की तरह प्रिजर्व किया जाएगा और जो नया ब्रिज कंस्ट्रक्ट हो रहा है उसकी जो बजट है वो 67 करोड़ रुपीस की बताई जाती है। नेक्स्ट बात करते हैं सर्बानंदा सोनोवाल। कौन है ये? मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट, शिपिंग और वाटरवे को संभालते हैं, ठीक है ना। तो आपको हर एक व्यक्ति, हर एक जो मिनिस्टर है ना, उसका आपको पोर्टफोलियो पता होना चाहिए, क्योंकि एग्जाम में तो कुछ भी पूछ लेगा ना, वो डायरेक्टली पोर्टफोलियो ही पूछ लेगा। तो अभी जो हमारी एग्जिस्टिंग कैबिनेट है उसके मंत्रियों के पोर्टफोलियो आपको पता होने चाहिए, ठीक है। Sarbananda Sonowal inaugurated national logistic portal जिसका नाम है मरीन, ठीक है। तो ministry of, uh, ministry for port, shipping and waterway Sarbananda Sonowal ji के द्वारा नेशनल लॉजिस्टिक पोर्टल की शुरुआत की गई है जिसका नाम है मरीन। अब इसके अंतर्गत क्या किया जाएगा, तो लॉजिस्टिक जो आपका मतलब ट्रेडिंग होती है, आपने देखा होगा, अ, बड़े-बड़े, अ, शिप्स के ज़रिए, अ, बड़-, रेलवे के ज़रिए, बस के ज़रिए, ट्रक्स के ज़रिए ट्रांसपोर्ट किया जाता है, व्यापार किया जाता है, गुड्स को भेजा जाता है। तो उन सब चीज़ों के लिए जो आपकी लॉजिस्टिक कम्युनिटी है, इसके शेयर होल्डर है, इन सभी लोगों को एक सिंगल प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना और ट्रांसपेरेंसी को बढ़ाना, ठीक है, और कॉस्ट को रिड्यूस करना, ये एजेंडा है जिसके लिए इस नेशनल लॉजिस्टिक पोर्टल मरीन को लॉन्च किया गया है। It will improve efficiency and transparency by reducing cost and promoting the go-, growth of logistics sector. It will cover all mode of transport in the waterway, roadway and airway. तो आपको याद रखना है कि मरीन क्या है, तो एक नेशनल लॉजिस्टिक पोर्टल है। इसको किसने लॉन्च किया है? सर्बानंदा सोनोवाल ने इसको लॉन्च किया है। चलिए, अब एक मशीन आपने कई बार देखी होगी, एक एमआरआई मशीन है, ठीक है, एमआरआई मशीन है ये। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ कि एमआरआई का फुल फॉर्म क्या होता है। एमआरआई का फुल फॉर्म आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे, क्योंकि मुझे तो नहीं पता है तो आपको ही बताना पड़ेगा, ठीक है। <laughs> चलिए, Maitri R and D institute Sameer sign MOU with Siemens Healthineer. तो यहाँ पे मैत्री, मैत्री के बारे में सभी को पता है। मैत्री क्या होती है? Ministry of electronics and IT, basically आपकी यहाँ पे मैत्री है। तो मैत्री ने एमओयू साइन किया है सीमेंस हेल्थीनियर कंपनी के साथ, किसके लिए? Sameer, sorry Maitri R and D institute Sameer. Sameer जो है वो मैत्री का ही एक आर एन डी इंस्टीट्यूट है और इसने एमओयू साइन किया है सीमेंस हेल्थी, हेल्थीनियर के साथ। क्यों किया है? जिससे एक लो कॉस्ट एमआरआई मशीन को तैयार किया जा सके और अफ-, अफोर्डेबल इंस्ट्रूमेंट और हेल्थ केयर फैसिलिटी जो है वो आम जनता तक पहुंचाई जा सके। एवरी इंडियन जो है वो इन, अ, फैसिलिटीज़ का फ़ायदा उठा सके और ये लो कॉस्ट में अवेलेबल हों। इसलिए यहाँ पर जो मैत्री का आर एन डी इंस्टीट्यूट है समीर, तो समीर ने यहाँ पे एमओयू साइन किया है। तो समीर का फुल फॉर्म अगर पूछा जाएगा आपसे तो समीर का फुल फॉर्म होता है Society for applied microwave electronics engineering and research. Sir Sameer basically RF microwave radar और कम्युनिकेशन सिस्टम पे काम करता है। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे नेशनल चाइल्ड साइंस कांग्रेस के बारे में। तो थर्टीथ एडिशन, तीसवां संस्करण of national child science congress की शुरुआत हो गई है अहमदाबाद गुजरात में, और थर्टी फर्स्ट जनवरी मतलब आज के दिन जो है ये साइंस कॉन्फ्रेंस जो है उसका एंड होना है। ठीक है, the thirtieth national child science congress started at Ahmedabad in Gujarat on twenty seventh of January twenty twenty three, और ये कब तक कंक्लूड कब होनी है? थर्टी फर्स्ट जनवरी को ये कंक्लूड होनी है। बेसिकली इस प्रोग्राम को Gujarat council on science technology, Gujarat council of science city और एस ए एल एजुकेशन के द्वारा कंडक्ट कराया जा रहा है, जिसके लिए थीम डिसाइड की गई है। तो आप थीम देख सकते हैं, understanding ecosystem for mental and wellbeing. ठीक है, तो याद रखेंगे तीसवें नंबर की नेशनल चाइल्ड साइंस कांग्रेस कहाँ हो रही है, तो आंसर हो जाएगा गुजरात अहमदाबाद में। चलिए अब हम बात कर लेते हैं एक प्लांट के बारे में जो कि सोलर पैनल को बनाने का काम करेगा। ल्यूमिनस पावर टेक्नोलॉजी के बारे में बात हो रही है। Luminous to build India first green solar panel factory in Uttarakhand. तो ल्यूमिनस पावर टेक्नोलॉजी ने अनाउंसमेंट की है कि भारत का पहला, इंडिया का पहला ग्रीन सोलर पैनल फैक्ट्री को उत्तराखंड में सेटअप किया जाएगा। कहाँ पे सेटअप किया जाएगा? उत्तराखंड में। क्लियर है? तो Luminous power technology announce इस plan to build the country first green energy based solar panel manufacturing factory in Uttarakhand. और ये फंक्शन करना शुरू करेगा ये प्लांट एंड ऑफ 2023 तक। तो 2023 के अंत तक ये प्लांट जो है वो सोलर पैनल को मैन्युफैक्चर करना शुरू कर देगा। और इसकी लोकेशन कहाँ है? रुद्रपुर है, उत्तराखंड में। ठीक है, अब यहाँ पे आ, क्या रीज़न है, तो हमको पता है कि हमें नेट कार्बन एमिशन ज़ीरो करना है। तो हर एक व्यक्ति के हिसाब से अगर आप डोमेस्टिक पर्पस में देखें, हर एक व्यक्ति के घर के हिसाब से उसको अलग-अलग कैटेगरी में अलग-अलग एनर्जी के सोलर पैनल की ज़रूरत होती है। तो उसके आधार पर ही लोगों के रिक्वायरमेंट के आधार पर यहाँ पे सोलर पैनल को मैन्युफैक्चर करने का काम किया जाएगा। यहाँ पर हाई क्वालिटी सोलर पैनल को मैन्युफैक्चर करा जाएगा कमर्शियल पर्पस से भी और डोमेस्टिक यूजेस के हिसाब से भी। ठीक है, ये जो पूरा प्लांट है लगाया जाएगा ये 10 एकड़ ज़मीन में फैला हुआ होगा और इसकी जो जनरेशन कैपेसिटी होगी वो 500 मेगावाट पर एनम होगी, जिसको फर्दर एक्सटेंड किया जा सकता है 1 गीगावाट तक। ठीक है, ये जो है वो 40 वॉट से 600 वॉट तक के सोलर पैनल को मैन्युफैक्चर करने का काम करेगा, जिससे 70 million ton per year carbon dioxide emission में रिडक्शन आएगा। अगर हम सीईओ और managing director Luminous power technology के बारे में बात करें तो प्रीति बजाज हैं। कौन है? प्रीति बजाज। बाकी उत्तराखंड के बारे में ये आपको एक्स्ट्रा जानकारी यहाँ पर मिल रही है।
नेक्स्ट बात करते हैं senior ISIS leader Bilal al Sudani killed in US raid in Somalia. तो रिसेंटली जो बिडेन, जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति हैं, उनके कहने पर सोमालिया में एक रेड डली थी और उसमें जो सीनियर आईएसआई लीडर हैं जिनका नाम है बिलाल अल सुदानी, उनका निधन हो गया, उनको मार दिया गया है। ठीक है, तो सोमालिया में अमेरिकी हमले में आईएसआईएस का वरिष्ठ नेता बिलाल अल सुदानी मारा गया है और ये रेड करने का परमिशन ऑर्डर किसने दिया था? प्रेसिडेंट जो बिडेन ने दिया था। इसके अलावा 10 और ऐसे टेररिस्ट जो हैं इस ग्रुप के टेररिस्ट, उनको भी यहाँ पे मारा गया है। और बिलाल अल सुदानी बहुत समय से यूएस के रडार में ऑलरेडी था। इन पे ऊपर एलिगेशंस थे कि इन्होंने फाइनेंशियल सपोर्ट जो है वो IAS ऑपरेशन जो कि अफ्रीका में हो रहे हैं उनको सपोर्ट किया है। ठीक है, और अफगानिस्तान में जो आईएसआई के टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है उसको भी फंडिंग करने का काम इनके द्वारा किया गया था। तो बहुत समय से यूएसए के रडार में थे और फाइनली अब इन पे रेड कर दी गई और इनको मार दिया गया। अगर हम बात करते हैं आईएसआईएस के बारे में तो ये है Islamic State of Iraq and Syria. इसको आईएसआईएल मतलब Islamic State of Iraq and the Levant के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, इसका फॉर्मेशन 1999 में किया गया था। किसने किया था? आबू मुसाद अल जरकावी के द्वारा इसे किया गया था। ठीक है, और ग्लोबल इसका जो एग्जिस्टेंस आया या इसको जो ग्लोबल लेवल पे जा, लोग जानने लगे वो 2014 में हुआ था। इनका एक ही मकसद है कि जो सरिया कानून होता है या इस्लामिक लॉ है उसको बहुत स्ट्रिक्टली इन्फोर्स करने का काम ये लोग करते हैं। ये basically large part of Iraq और सीरिया में एक्टिव है। ठीक है, और ये एक इस्लामिक मिलिटेंट जिहादी ग्रुप होता है आईएसआईएस। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे एनएसई। एनएसई क्या होता है? नेशनल स्टॉक एक्सचेंज होता है। Become world largest derivative exchange for fourth straight year. तो यहाँ पर एनएसई लगातार चौथे साल दुनिया का सबसे बड़ा डेरिवेटिव एक्सचेंज बन गया है। ठीक है, according to the Future Industry Association and the National Stock Exchange of India. Emerge report किसने जारी की है? तो यहाँ पर आपको मिल गया कि फ्यूचर इंडस्ट्री एसोसिएशन के द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया गया है और इस रिपोर्ट में बताया गया है कि भारत का जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है वो वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेरिवेटिव एक्सचेंज बन गया है लगातार चौथी बार, क्योंकि इसका जो डेली, डेली जो टर्नओवर रिकॉर्ड किया गया था 2022 में वो कितना रीच हो गया था? 470 करोड़ हो गया था। In 2022 the daily average turnover of the exchange reached 470 crore. तो लगातार चौथी बार भारत का जो एनएसई है वो लार्जेस्ट डेरिवेटिव एक्सचेंज बन गया है। एनएसई का हेडक्वार्टर कहाँ पर मिलेगा आपको? मुंबई में मिलेगा। अब यहाँ पे एक छोटी सी रिपोर्ट है जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा रिलीज की गई है। एमओई मतलब मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन होता है, ठीक है। Releases all India survey on higher education 2020-2021। तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने एक सर्वे करवाया था कि जो हायर एजुकेशन मतलब ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, डॉक्टरेट कर रहे हैं लोग, तो कितने लोग <coughs> यहाँ पर इनरोल हो रहे हैं, है ना, या फिर महिलाओं की संख्या कितनी है हायर एजुकेशन में इनरोलमेंट के लिए। तो ये पूरा सर्वे कंडक्ट कराया गया था। इस सर्वे में हमको जानकारी मिली है कि टोटल इनरोलमेंट जो हायर एजुकेशन में स्टूडेंट्स का हुआ है वो इंक्रीज हुआ है, ठीक है। 2020-21 में ये रिकॉर्ड बन गया है, 4.14 करोड़ करोड़ स्टूडेंट इनरोल हुए हैं। इसके पहले 2019-20 में ये 3.85 करोड़ इनरोलमेंट का था। वहीं अगर हम बात करते हैं फीमेल के बारे में, तो फीमेल का इनरोलमेंट भी हायर एजुकेशन में इंक्रीज हुआ है। अब 2.01 करोड़ जो है फीमेल्स इनरोल हुई हैं हायर एजुकेशन के लिए। तो इस तरीके से all India survey on higher education ministry of education ने बताया है। नेक्स्ट है, अभी रिसेंटली आप लोगों ने न्यूज़ में देखा होगा कि गौतम अडानी जी को काफ़ी लॉसेज हुए हैं और लॉसेज होने के कारण जब वो चौथे नंबर पे थे, विश्व के चौथे नंबर के सबसे अमीर इंसान थे, अब वो उनकी पोजीशन घट गई है और वो सातवें नंबर पर आ गए हैं। तो गौतम अडानी की आप रैंकिंग देखेंगे, अब ये सेवन्थ नंबर पे हैं और टोटल इनकी वर्थ भी देख सकते हैं 96.6 बिलियन, ठीक है। तो Gautam Adani slip from fourth to seventh position in Forbes list. तो फोर्ब्स की सूची में गौतम अडानी चौथे स्थान से खिसक कर सातवें स्थान पर आ गए हैं। क्लियर है इतनी चीज़ें। और इनकी जो टोटल वेल्थ हो गई है वो 96.6 बिलियन हुई है और डिक्लाइन जो इनकी वेल्थ में हुआ है वो बाईस twenty twenty two point six billion dollar का इनको नुकसान हुआ है या इनकी वेल्थ जो है वो कम हुई है। अगर हम टॉप के बारे में बात करते हैं कि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पर कौन है और मुकेश अंबानी जी की क्या रैंकिंग है, ये बातें और देख लेते हैं। तो मुकेश अंबानी जी इस लिस्ट में जो है वो दसवें नंबर पर आते हैं। मुकेश अंबानी जी की रैंकिंग किस नंबर पे है? दसवें नंबर पे है। फर्स्ट नंबर पे आते हैं बर्नार्ड अर्नोल्ड, फर्स्ट नंबर पे आते हैं। इनकी टोटल वेल्थ आप देखेंगे 215 बिलियन डॉलर है। सेकंड नंबर पे टेस्ला के सीईओ एलन मस्क का नंबर है और सेम पोजीशन पे आपको यहाँ पे अमेजॉन के को फाउंडर जेफ बेजोस यहाँ पे थर्ड नंबर पे मिलेंगे, ठीक है। तो at the same time Tesla CEO Elon Musk is the number 2 और अमेजॉन को फाउंडर फाउंडर जेफ बेजोस जो है वो नंबर 3 पर आपको देखने को मिलेंगे। अब रिसेंटली फोर्ब्स के द्वारा कुछ और लिस्ट को दिसंबर 2022 में रिलीज किया गया था, एक बार हम उनका रिवाइज कर सकते हैं, आप चाहे तो इस स्क्रीन का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। Annual list of highest paid female athlete in the world. तो हाईएस्ट पेड फीमेल एथलीट कौन है? नाओमी ओसाका है, जो कि जापान की एक टेनिस खिलाड़ी हैं। और भारत में अगर देखते हैं तो पीवी सिंधु हैं, जिनकी रैंकिंग ग्लोबली ट्वेल्थ नंबर पर आती है। वहीं अगर मेल कैटेगरी में बात करते हैं तो मेल कैटेगरी में हाईएस्ट पेड एथलीट कौन है? मेसी है। कौन है? मेसी है, जो कि एक फुटबॉलर है।
ठीक है, इतनी चीज़ें। वहीं अगर list of richest actor in the world देखते हैं तो शाहरुख खान की रैंकिंग फोर्थ नंबर पर आती है और फर्स्ट नंबर पे जेरी सिनफेल्ड आते हैं जो कि अमेरिका के एक एक्टर हैं। चलिए, ये बड़ी सुंदर सा मेरे को लगा, ये लकड़ी का बना हुआ क्राफ्ट है, टॉय है, जिनका नाम क्या है यहाँ पे, इसे कहाँ पे बनाया जाता है, एक छोटे से गांव में बनाया जाता है और उस गांव का नाम है इति कोपक्का। ठीक है, तो इति कोपक्का टॉय क्राफ्टमैन, इन्हें पद्म अवार्ड के लिए रिसेंटली सिलेक्ट किया गया था। पद्म अवार्ड के बारे में मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है, राइट। तो ये अब आर्ट से आ जाता है, आर्ट कैटेगरी से, इसलिए मैंने इसको इंक्लूड कर दिया है। तो आंध्र प्रदेश को, आंध्र प्रदेश के सात पर्सन को, सेवन पर्सन को जो है वो पद्म अवार्ड की लिस्ट में शामिल किया गया था और उनमें से ये इति कोपक, कोपक्का टॉय क्राफ्टमैन भी शामिल थे। बेसिकली इति, इति कोपक्का जो है एक विलेज है जो BANK ऑफ बारह रिवर पर विशाखापट्टनम डिस्ट्रिक्ट ऑफ आंध्र प्रदेश में है, विशाखापट्टनम डिस्ट्रिक्ट ऑफ आंध्र प्रदेश में आपको देखने को मिलेगा। इसमें ये लोग एक लकड़ी का उपयोग करते हुए, और वो लकड़ी कौन सी है, वो ट्री कौन सी है, उस ट्री का नाम है एन कुदू, एन कुदू या फिर राइटिया टिनकोटोरिया। ठीक है, ये इसकी जो लकड़ियाँ होती हैं बड़ी सॉफ्ट होती हैं, तो इसका उपयोग करते हुए वो टॉय बनाते हैं और इस टॉय में जो भी कलर वो यूज़ करते हैं सारे के सारे जो होते हैं वो नेचुरल कलर होते हैं, जिनको वो लीफ से, रूट से, अलग-अलग वेजिटेबल्स से तैयार करते हैं और इस रंग को बनाते हैं। इस, इस तरीके के जो क्राफ्ट होते हैं ना, टॉय होते हैं, इनमें कोई भी शार्प एज नहीं होती, सारे के सारे आपको राउंड ही देखने को मिलेगा। ये जो क्राफ्ट है इसको जी I tag भी मिल चुका है 2017 में। ठीक है, तो इन्हें पद्म अवार्ड के लिए चुना गया है। क्लियर इतनी चीज़ें। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, Suzuki to use cow dung for its CNG car. तो सुजुकी जो गाय का गोबर होता है ना, गाय के गोबर से वो यूज़ करेगा, मतलब गैस बनाएगा, बायोगैस, और उसका यूज़ सीएनजी कार में करेगा। ठीक है, तो India largest car manufacturer company कौन है? सुजुकी मोटर है। उन्होंने अनाउंसमेंट किया है कि वो काउ डंग, मतलब जो गाय का गोबर होता है, उससे पावर जनरेट करेगा सीएनजी कार के लिए। और इसके लिए उन्होंने एशिया के जो लार्जेस्ट डेयरी मैन्युफैक्चरर है, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड, उनके साथ एमओयू साइन किया है। क्योंकि ये जो डेयरी बोर्ड होती है इनके पास तो काफ़ी सारी काऊ आती हैं, तो काफ़ी कुछ यहाँ पे आपको काऊ डंग मिलेगा और फार्मर्स भी यहाँ पे दूध जमा करते हैं तो उनके ज़रिए आप गाय के गोबर को भी कलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे पूरा एक एमओयू साइन किया है और ये लोग क्या करेंगे, इस गाय के गोबर से जो है वो पावर जनरेट करेंगे और उसको सीएनजी कार जो है उनमें यूज़ करेंगे, जिससे कार्बन एमिशन को रिड्यूस किया जा सके। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करेंगे Canada to commercialise world first photonics based quantum computer. तो कनाडा जो है वो दुनिया के पहले फोटोनिक्स आधारित क्वांटम कंप्यूटर का व्यवसायीकरण करेगा।
मतलब इसको मार्केट में दूसरे लोगों के यूज़ के लिए भी अवेलेबल कराएगा। ठीक है, ऐसा कनाडा के जो प्राइम मिनिस्टर है जस्टिन ट्रूडो, उनके द्वारा ये अनाउंसमेंट किया गया है। इसके लिए 40 मिलियन कैनेडियन डॉलर का यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया जाएगा और ये जो क्वांटम कंप्यूटर है इसका यूज़ फाइनेंस सेक्टर में, ट्रांसपोर्ट और हेल्थ में किया जा सकता है, जिसके ज़रिए 530, अ, स्किल पोजीशन पे जो है, अ, क्वांटम कंप्यूटर की फील्ड में एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट किया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे, यहाँ पे दो प्लेनेट डिस्कवर हुए हैं, उनके ऊपर चर्चा करते हैं। वो प्लेनेट के नाम क्या है? जी जे, मतलब गुजरात नहीं है यहाँ पे, ठीक है, G J one zero zero two B and C, दो नए प्लेनेट को डिस्कवर किया गया है। ठीक है, और इनके जो मासेज हैं, ऑलमोस्ट साइज जो है वो किसके इक्वल है, हमारी अर्थ के ही ऑलमोस्ट इक्वल है। और ये दोनों जो प्लेनेट डिस्कवर किए गए हैं वो हैबिटेबल जोन में है। हैबिटेबल जोन में है मतलब यहाँ पर लिक्विड फॉर्म में पानी अवेलेबल है, तो जीवन होने की प्रोबेबिलिटी यहाँ पर पाई जा सकती है। तो यहाँ पे दो नए प्लेनेट को डिस्कवर किया है using radial velocity method, using radial velocity method. यहाँ पर जो प्लेनेट नंबर बी है ना, उसका मास हायर देन, मतलब mass slightly higher than the earth है, और ये 10 डेज में, मतलब इसका एक साल 10 डेज का होता है। जैसे हमारे, अ, अर्थ में क्या होता है, एक साल 365 डेज का होता है, वैसे इनके पास जो एक साल होगा ना वो केवल 10 दिन का होगा। और जो सेकंड प्लेनेट है 1002 सी, उसका जो मास है वो अर्थ के मास का आप देखेंगे 1/3 है, और ये 20 डेज में अपने ऑर्बिट में चक्कर लगा लेता है, मतलब इसमें एक साल आपको 20 दिन का देखने को मिलेगा। तो दो नए प्लेनेट जो है वो आरबी मेथड के जरिए डिस्कवर किए गए हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, लास्ट बात करते हैं नोबल्स हेलन बटरफ्लाई। ये बटरफ्लाई दिख रही है आपको, ठीक है, इसको नामदफा नेशनल पार्क में पहली बार देखा गया है, for the first time in India, वो भी कहाँ पे, नामदफा नेशनल पार्क में, जो कि अरुणाचल प्रदेश में है। बेसिकली अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार की बाउंड्री पे, बॉर्डर पे आपको ये नेशनल पार्क देखने को मिलता है। एक्सट्रीमली रेयर ये बटरफ्लाई है जिसको पहली बार इंडिया में देखा गया है। ये जो बटरफ्लाई होती है ये शॉलर टेल होती है और इसके जो, अ, मतलब पंखों की साइज़ होती है वो 100 टू 120 एम एम की होती है। बेसिकली ये जो बटरफ्लाई है ना वो Myanmar, China, North Thailand, Laos, Cambodia और वियतनाम में पाई जाती है। और पहली बार इसको इंडिया में देखा गया है, वो भी कहाँ पर देखा गया है, अ, नामदफा नेशनल पार्क में। अगर इस बटरफ्लाई का हम साइंटिफिक नेम देखते हैं तो नाम है पेपिलियो नोबेली, ठीक है, इसका नाम है। अगर नामदफा नेशनल पार्क के बारे में बात करूँ तो मैंने आपको बता दिया इंडिया और म्यांमार की बाउंड्री पे आपको Changlang district of state of Arunachal Pradesh में नामदफा नेशनल पार्क देखने को आपको मिल जाएगा। क्लियर? तो अरुणाचल प्रदेश के सारे के सारे आप नेशनल पार्क को पढ़ लीजिएगा।
डन इतनी चीज़ें। तो ये आज के हमारे current affairs थे। अब कुछ दो चार बातें हैं शॉर्ट में, जैसे कि कल आपने अगर न्यूज़ में देखा होगा तो उड़ीसा के जो हेल्थ मिनिस्टर हैं वो एक रैली में गए हुए थे, एक संबोधन के लिए गए हुए थे, और जैसे ही वो कार से उतरे तो एक एएसआई ने जो है वो उनको गोली मार दी और गोली मारने के बाद उनको एयरलिफ्ट किया गया, लेकिन फाइनली अभी यहाँ पे पता चल रहा है कि उनका निधन हो गया, उनकी डेथ हो गई है। So Odisha health minister Naba Kishore Das die after being shot by the policeman. तो आ, किस राज्य के हेल्थ मिनिस्टर की गोली लगने के कारण मृत्यु हो गई? तो आंसर हो जाएगा उड़ीसा के हेल्थ मिनिस्टर जिनका नाम था नबा किशोर दास। ठीक है, इतनी चीज़ें। नेक्स्ट बात करते हैं। इसरो मतलब इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का पहला सौर मिशन, मतलब पहली बार जो एल वन कक्षा होती है सन की, वहाँ पर हम अपने पहले सन मिशन को भेजेंगे। कब? जुलाई 2023 यहाँ पे डेट बताई गई है, जिस मिशन का नाम क्या है? आदित्य एल वन मिशन है। The Indian Space Research Organisation is planning to launch the Aditya L1 mission by the June or July 2023. Next है first G twenty international financial architect working group की मीटिंग जो है वो कहाँ पर हो रही है? चंडीगढ़ में 30 और 31 जनवरी को कंडक्ट कराई गई। अब कई सारी मीटिंग होंगी तो बस जानकारी के लिए याद रख लो, मुझे नहीं लगता इतने डीप क्वेश्चंस पूछेगा क्योंकि जी ट्वेंटी की 200 मीटिंग होनी है, कौन कौन सी लोकेशन याद रखोगे? नहीं, पहली मीटिंग याद रख ली, कोई बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है वो याद रख ली, ठीक है। नेक्स्ट है tech driven sport company S F A signed 5 year sponsorship deal with the Sport Authority of India SAI for Khelo India Youth Game. तो खेलो इंडिया यूथ गेम के लिए साई साई के साथ एमओयू साइन किसने किया है? एक टेक ड्रिवन स्पोर्ट कंपनी है एस एफ ए, उसने यहाँ पे 5 साल की स्पॉन्सरशिप डील की है खेलो इंडिया यूथ गेम के लिए। और खेलो इंडिया यूथ यूथ गेम जो है उनकी शुरुआत भी हो चुकी है मध्य प्रदेश में, ठीक है, 5वें नंबर का एडिशन है, ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। क्लियर है? चलिए अब बात करते हैं आपके टेस्ट के बारे में, देखते हैं कितने क्वेश्चन आपको याद रह गए हैं। पहला क्वेश्चन है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने रिसेंटली मुगल गार्डन का नाम चेंज करके अमृत उद्यान कर दिया है। क्वेश्चन ये है कि the Mughal garden was design in which year? Mughal garden को लुटियंस के द्वारा कब डिजाइन किया गया था? तो आंसर है 1917 में। Option B is the right answer. Luminous Power Technology has announced its plan to build the country first green energy based solar panel manufacturing factory in which state? तो किस स्टेट में ये पहली फैक्ट्री लगाने वाला है? तो यूके में, Uttarakhand, option D. Who among the following has inaugurated National Logistic Portal Marine? Marine जो नेशनल लॉजिस्टिक पोर्टल है इसको किसने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है सर्बानंदा सोनोवाल ने।
नेक्स्ट है the government will hand over how many monuments to the private sector for their upkeep under the monument Mitra scheme. तो मॉन्यूमेंट मित्र स्कीम के अंतर्गत कितने मॉन्यूमेंट्स को प्राइवेट सेक्टर के हाथों में सौंपा जाएगा? आंसर हो जाएगा थाउजेंड। कल मैंने मॉन्यूमेंट मित्र स्कीम के बारे में बताया था, मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म से इसको मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर में ट्रांसफर किया गया है, राइट। नेक्स्ट है United Nation has reduced its GDP growth forecast for India for the calendar year 2023 to what percent? तो यूनाइटेड नेशन ने भारत की जीडीपी कितनी बताई है? 5.8% बताई है। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो रहा है। नेक्स्ट है who has been nominated by the US President Joe Biden for the post of Air Force Brigadier General. तो एयरफोर्स ब्रिगेडियर जनरल की पोस्ट के लिए किसे नॉमिनेट किया गया है? तो इंडियन अमेरिकन राजा चारी को, ऑप्शन बी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, Which country has announced the introduction of the Debbie Hockley Medal to honor the outstanding female cricketer? तो डेबी हॉकले मेडल की शुरुआत कौन करने जा रहा है? तो न्यूजीलैंड कर रहा है। आज ही हमने डिस्कस किया था और ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट और बेहतरीन क्वेश्चन है। Option B is the right answer. Next है Aasif Sheikh has been awarded the ICC Spirit of the Cricket Award for the 2022. From which of the following country does he belong? तो सबसे पहला क्वेश्चन तो यही बन गया कि ICC spirit, ICC spirit of the cricket award 2022 किसे दिया गया है? आसिफ शेख को दिया गया है, जो कि नेपाल के हैं और पहले नेपाली क्रिकेटर हैं, पहले नेपाली क्रिकेटर हैं जिन्होंने ICC spirit of the cricket award को जीता है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। क्लियर? लास्ट में एक छोटा सा क्वेश्चन है, Who has been named Women's Emerging Cricketer of the Year 2022? तो Women Emerging Cricketer of the Year 2022 कौन बनी है? चार ऑप्शन है, सही आंसर आप हमें कमेंट में बताएंगे। तो आज वीडियो के दौरान मैंने आपसे दो क्वेश्चन पूछे हैं। पहला क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था एमआरआई का फुल फॉर्म, जो आप मुझे कमेंट में बताएंगे, और दूसरा है क्वेश्चन ऑफ द डे, इसका आंसर भी आप हमें कमेंट में बताएंगे। क्लियर? तो हम मिलते हैं कल सेवन ए एम अपने नए current affairs के साथ, और सही आंसर भी मैं आपको कमेंट में रिप्लाई कर दूंगी। Okay, so take care and bye bye.